स्वागर्थ है आपका Today Current Affairs में शुरू करते है आज का प्राश्ण कौन सा शहर विश्व की पहली एर टैक्सी सेवा शुरू कर रहा है? A. डुबई B. टोक्यो C. नुई यॉर्क D. सिंगपो Answer A. डुबई Explanation दुबई में विश्व सरकार शिकर सम्मेलन 2024 में दुनिया की पहली एर टैक्सी सेवा शुरू करने के लिए समझोतों पर हस्ताक्षर किये है समझोती सी दुबई में शेहर ग्यापी इलिक्ट्री केरियल टैक्सी सेवा और वर्टिपोर्ट नेक्वक की तेनाती का मार प्रशस्त हुआ है अगला प्राश्य गुपतेश्वर फोरेस्ट किस राज्य में है जिसे राज्य के बायो डाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में नामित किया गया है और इसा जैव विविद्दा बोर्ट के अनुसाद याक्षेत्र 608 जीव प्रजातियों का निवास्थल है गुपतेश्वर फोरेस्ट औरिसा के कौरापुर जिले में स्थित है अगला प्राश्य खाल ही में काजी नेमू को किस राज्य के राज्य के राज्य के फल के रूप में मान्यता दी गई है असम के कृषी मंत्री अतुल बोरा ने घोशना की की काजी नेमू को असम के राज्य के राज्य के रूप में मान्यता दी गई है ये नेमू की किस्म का एक फल है काजी नेमू को पहले ही जियाई टेग मिल चुका है पिछले दो वर्षों में इस फल को मध्यपूर सहित कई देशों में निर्यात किया गया है अगला प्राश्य खाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वयम योजना लांच की है ए पंजाब बी राजस्थान सी उत्तर प्रदेश डी पोरिसा आंसर डी पोरिसा एक्स्प्लिनेशन के तहट राज्य के अथारा 35 वर्ष तक के युवापात रहोंगे इसके तहट दो वर्षों में 672 करोन रुपे खर्च किये जाएंगे अगला प्राश भारत किस द्वीट सम्मूम पर नया नेवल बेस थापित करने जा रहा है A. मिनिकोई B. अगत्ती C. A. और B. दोनो D. इनमे से कोई नहीं Answer C. A. और B. दोनो Explanation भारत सरकार ने लक्षद्वीट के अगत्ती और मिनिकोई द्वीटों पर अपने नेवल बेस थापित करने जा रहा है रक्षा मंत्री राजनाक सिंग 4 और 5 मार्च को मिनिकोई में इसका उधातन करेंगे भारत ने इस क्षेत्र में अपनी सेन्य ताकत बढ़ाने के लिए ये कदम उठाया है मिनिकोई द्वीट 9 डिग्री चैनल पर स्थित है मिनिकोई द्वीट मालदीव से मात्र 524 किलोमीटर दूर है